दोस्तों बहुत समय पहले की बात है किसी नगरी में एक युवक रहा करता था वह युवक बहुत ही शर्मीला था वह इतना शर्मीला था कि जब भी उसके सामने कोई नया व्यक्ति आखड़ा होता तो वह उससे बात तक नहीं करता था यहां तक कि जिन्हें वह जानता था पहचानता था उनसे भी बात करने में उसे बहुत शर्म आया करती थी वह उनसे भी ठीक से बात नहीं कर पाता था और अपनी इस समस्या के कारण वह खुद ही बहुत परेशान रहता था क्योंकि वह अपने जीवन में कुछ कर ही नहीं पा दीरे दीरे समय बीत आ गया और समय बीतने के साथ साथ उस युवक की शर्म आने की आदत भी बढ़ती चली गए जिस कारण वह अत्यधिक निराश रहने लगा परिशान रहने लगा चिंतित रहने लगा उसे यह समझ नहीं आ रहा था कि वह अपनी इस समस्या से किस तरह से छ जब भी वह कहीं पर काम के लिए जाता, तो लोग उसके इस सीधेपन का फायदा उठाते, उसे परेशान करते। वह कुछ ज्यादा कह नहीं पाता था, जिस कारण उसे कोई कुछ भी कह देता और वहां से चला जाता। इन्हीं सब कारणों की वजह से उसका मन कहीं भी किसी भी काम में नहीं लगता, वह हर काम को कुछ ही दिनों में छोड़ दिया करता, उसके मन में बहुत कुछ चल रहा था, उसके मन में विचारों के तूफान उठ रहे थी, वह सबसे बहुत कुछ कहना चाहता था, लेकिन बच्चा था तब उसे लोग बहुत पसंद करते थे उसकी इस आदत को भी लोग सराहते थे लेकिन इसी आदत की वजह से जब वह बड़ा हो गया युवा हो गया तो इसी आदत के कारण उसे अपना जीवन जीने में भी अत्यधिक परेशानिया उठानी पड़ रही थी और व अपनी इस एक आदत से छुटकारा पाना चाहता था वह चाहता था कि वह लोगों से अपने मन की बात खुल कर कह पाये वह जो कुछ करना चाहता है वह सबसे वह खुल कर कह सके कर सके लेकिन जब भी कोई दूसरा उसके सामने आता तो उसकी जुबान मानोग खुलती ही नही यहां तक कि वह अपने माता-पिता के सामने भी ठीक से बात नहीं कर पाता था केवल उसके कुछ मित्र थे जिन से वह अपने मन की बात कर पाता था जब भी वह किसी बात का जवाब देता तो लोग उसकी हंसी उड़ाते उसका मजाक बनाते लोग कहते कि आज तो तेरे मूह में भी जबान आ गई है यह समस्या दिन बादिन बढ़ती चली जा रही थी और इस समस्या के कारण अब उसके पिता भी अत्यधिक चिंतित रहने लगे थे वह चाहते थे कि उनका बेटा भी दूसरों के सामने अपने मन की बात रख सके लेकिन एक दिन जब अपने उस बेटे को दूसरों के सामने शर्मिंदा होता हुआ देख रहे थे तभी उन्हें बहुत क्रोध हाया और वह अपने बेटे को खरी खोटी सुनाने लगे उन्होंने उसे इतना डांट दिया कि वह युवा लड़का अत्यधिक क्रोधित हो गया और वहां से बिना कुछ कहे वह वहां से चला गया शाम हो चुकी थी और अब तक उनका बेटा घर नहीं लोटा था माता और पिता दोनों बड़े ही चिंतित थे वह अपने बेटे को वापस घर पर देखना चाहते थे लेकिन युवा लड़का तो भागते भागते पहाड की छोटी पर जा पहुँचा था वह वहां से नीचे की ओर जहांक रहा था और इश्वर से कह रहा था हे भगवान आपने मुझे ऐसा क्यों बनाया लोग मेरा मजाक उड़ाते हैं लोग मेरी हंसी उड़ाते हैं जब मैं इस दुनिया में अपने मन की बात रखी नहीं सकता मैं किसी से कुछ कह ही नहीं सकता तो फिर मैं इस जीवन को जीकर क्या करूंगा जब भी मैं किसी से कुछ कहने की कोशिश करता हूँ तो लोग मेरा मजाग बनाते हैं, मेरी हसी उडाते हैं, यहां तक कि वह मुझसे कुछ भी कहकर चले जाते हैं, और मैं उनका जवाब नहीं दे पाता, ऐसा जीवन जी कर मुझे क्या मिलेगा, इसलिए मैं तेरे पास आ रहा हूँ, इतना कहकर जैसे ही वह युवक कूरने की त देखने लगा, उसने जैसे ही पीछे मुड कर देखा, उसने पाया कि एक भिक्षू उसके पीछे खड़े, उन्हें देखकर वह डर सा गया, और अपने कदम पीछे खीच लिए, और चुपचाप वहाँ पर खड़ा हो गया, अपनी आदत के कारण वह उनसे कुछ कह नहीं पा रहा था, भिक्षू उस युवक से कहते हैं, बेटा, क्या बात है, आखिर तुम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, और तुम अपने इस जीवन को क्यों समाब्द करना चाहते हैं, यह अनमोल जीवन बहुत कम लोगों को नसीब होता है, और तुम्हें यह जीवन व्यर्थ तुम मुझसे कुछ नहीं चुपा सकते, लेकिन मैं चाहता हूँ कि तुम अपनी समस्या मुझसे खुद बताओ, तभी मैं उसका समाधान तुम्हें बता पाऊंगा, यदि तुम चाहते हो कि कोई तुम्हारी मदद करें, तो उसके लिए पहले तुम्हें ही आगे बढ़न होगा, यदि तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारी समस्या का समाधान करूँ, तो तुम्हें मुझे अपनी समस्या बतानी होगी, वरना मैं कुछ नहीं कर सकूँगा, उन भिक्षों की यह बात सुनकर वह युवक कहता है, नहीं नहीं, मैं ठीक हूँ, मैं सच कह रहा हूँ, उ तुम्हें भी मेरी एक बात पर विश्वास करना चाहिए कि मैं तुम्हारी मदद के लिए ही यहाँ पर आया हूँ, तुम चाहो तो तुम अपनी समस्या मुझे बता सकते हो, और मैं तुम्हारी इस समस्या का समाधान भी अवश्य करूँगा, नहीं नहीं, मैं ठीक हूँ, आप जाइए, इस पर वह भिक्षू उस युवक से कहते हैं, ठीक है बेटा, यदि तुम चाहते हो कि मैं यहाँ से चला जाओ, तो मैं यहाँ से चला जाता हूँ, लेकिन मेरी एक बात याद रखना है, मेरे जाने के बाद मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर पाँगा, और हो सकता है कि तुम्हारी मदद के लिए कोई और आगे भी ना आए, इतना कहकर भिक्षू पीछे की और मुड़े और अपने मार्ग में आगे बढ़ने लगे, वो युवक वही पर खड़ा होकर, यह सब देख रहा था, जैसे ही वह कुछ दूर पहुँचे, तभी उस वही पर खड़े हो गए, पीछे मुड़कर उन्होंने उस युवक की बात का जवाब देते हुए कहा, बेटा, इस दुनिया में कोई भी ऐसी समस्या नहीं है, जिसका कोई समाधान ना हो, यदि तुम मुझे अपनी समस्या बताओगे, तो मैं उसका समाधान अवश्य करू तब ही वह युवक उन्होंन भिक्षू से अपनी समस्या बताते हुए कहता है, गुरुवर, मेरी एक बहुत बड़ी समस्या है कि मैं शर्मीला है, जिस कारण मैं किसी से कोई बात नहीं कर पाता, यहां तक कि मैं अपने मन की बात भी किसी को नहीं बता पाता, जब भी मैं क तरह चालाग बनना चाहता हूँ, लोगों की तरह बातों का जवाब देना चाहता हूँ, अपने मन की बात करना चाहता हूँ, मैं इस दुनिया के साथ कदम से कदम मिला कर आगे बढ़ना चाहता हूँ, क्या इसका कोई समाधान है, उन भिक्षू ने उस युवक की सारी बा अलग बात है और डर ना आना जब हमारे भीतर डर होता है तब हम कहीं भी किसी से भी कोई भी बात नहीं कर सकते हमें चारों तरफ केवल डर ही नजर आता है और हम हर जगह से डरते ही रहते हैं लेकिन इसे शर्माना नहीं कहते शर्म तो बस एक हद तक तुम्हें चुप रख स मैं उनके सामने कुछ बोल ही नहीं पाता तभी वह भिक्षू उस युवक से कहते हैं अच्छा तो यह बताओ जब तुम अपने पिता से बात कर रहे होते हो या फिर बात करने का प्रयास करते हो तो तुम्हारे मन में कैसे खयाल आते हैं युवक इसका जवाब देते हुए कहता है गुरुवर जब भी मैं अपने पिता से बात करने का प्रयास करता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि मानो मेरे पिता अभी मुझे डांट देंगे मुझे पर क्रोध करेंगे मुझे से या नाराज हो जाएंगे और कही न कही मुझे यह भी लगता है कि मैं कुछ गलत बात ही करूँगा यहां तक कि मेरे मन में ऐसे भी खयाल आते हैं कि शायद मेरे पिता मुझे से प्यार ही नहीं करते परन्तु गुरुवर आप कहते हैं कि शर्म अलग है और डरना अलग बात है तो क्या कोई ऐसा उपाय है जिससे मुझे डर ही न हो, क्या कोई ऐसा रास्ता है जिससे मेरे अंदर का यह डर पूरी तरह से समाप्त हो जाए, कृपा करके मुझे इस समस्या का समाधान बताईए, मुझे अपने इस डर से बाहर निकलना है, मुझे लोगों की तरह अपने इस तुम्हारी समस्या का समाधान अवश्य बताऊंगा वह युवक काफी घबरा गया उसने उन गुरुवर से कहा हे गुरुवर मुझे यह कार्य न दीजिये मैं उनसे कुछ नहीं कह पाता है उनके सामने तो मेरी बोलती तक बंध हो जाती है मैं उनसे धन भला कैसे मांगूगा यह बात सुनकर भिक्षू उस युवक से कहते हैं तब तो तुम्हारी समस्या का कोई भी समाधान नहीं है और नहीं तुम कभी भी अपने जीवन को खुल कर जी पाओगे यह बात सुनकर युवक उन भिक्षू से कहता है गुरुवर ऐसा न कहें कृपा करके मुझे कोई और कार्य बताईए कोई ऐसा कार्य जिससे मेरे अंदर का डर पूरी तरह से समाप्त हो जाए कोई ऐसा समाधान बताईए इसका जवाब देते हुए वह भिक्षू उस युवर से कहता है ठीक है यदि आप चाहते हैं कि मैं इस कार्य को करूँ तो मैं इसे करने का पूरा प्रयास करूँगा इतना कहकर वह युवक अपने घर लोट जाता है उसे देखकर उसके माता पिता बहुत खुश हो जाते हैं और वह युवक अपने पिता से डरते डरते कहता है पिता जी मुझे आपसे कुछ बात कहनी है इस पर उसके पिता कहते हैं बोलो क्या बात है युवक आगे कहता है पिता जी मैं कुछ काम करना चाहता हूँ और उसके लिए मुझे आपसे कुछ धन चाहिए क्या आप मुझे कुछ धन दे सकते हैं इतना सुनकर उस युव काफी है कि तुम्हें और चाहिए इसके जवाब में वह युवक अपने पिता से कहता है नहीं नहीं पिता जी इतना काफी है मैं इतने से काम चला लूँगा वह युवक उस धन को लेकर तुरंत दोड़ा-दोड़ा उन भिक्षू के पास लोटा और जो धन उसने अपने हाथ में ले रखा था उसे दिखाते हुए वह कहता है गुरुवर जैसा आपने कहा था मैं धन लेकर आपके पास आ चुका हूं मैंने अपने पिता से धन मांग लिया है अब मुझे आप मेरी समस्या का समाधान बताओ तभी भिक्षू उस युवक से कहते हैं अरे इतनी जल्दी क्या है अभी तो तुम्हें मेरे लिए एक और काम करना है तभी मैं तुम्हें तुम्हारी समस्या का समाधान अवश्य बताओंगा और यदि तुम मेरे लिए इस कार्य को नहीं पूरा कर सके तो मैं तुम्हें कभी भी तुम्हारी समस्या का समाधान नहीं बताने वाला और फिर से काफी देर सोच विचार कर उन भिक्षू से कहता है अच्छा ठीक है बताईए अब मुझे क्या करना है इसके जवाब में भिक्षू उस युवक से कहते हैं जाओ और यह धन जो तुमने अपने पिता से मांग कर लाया है इस धन को वापस अपने पिता को लोटा दू और साथ साथ यह भी कहना कि पिता जी मैं अभी काम नहीं करना चाहता लेकिन जब समय आएगा तो मैं आपसे यह धन वापस ले लूगा और उससे अपना काम पूरा करूँगा यह बात सुनकर युवक एक बार फिर से उपर से नीचे तक पूरी तरह से काप गया और कहने लगा गुरुवर आप मुझे कोई और काम सौप दीजी मैं उसे जरूर करूँगा लेकिन अब यदि मैं धन लेकर उनके पास वापस गया तो वह क्या सोचेंगे मेरे बारे में मैं तो शर्मिंदा हो जाऊंगा उनके सामने इसलिए गुरुवर क्रिपया करके मुझे कोई और काम दे दे तभी भिक्षू उस युवक से कहते है बेटा जो काम मैंने तुम्हें सौपा है तुम्हें उसी कार्य को पूरा करना हो अन्यथा तुम्हारी समस्या का समाधान मैं तुम्हें नहीं बताने वाला काफी देर सोच विचार करने के बाद वह उन भिक्षू से कहता है ठीक है गुरुवर मैं वापस जाता हूं और यह धन लोटा कर मैं अभी आता हूं वह तुरंत दोड़ा दोड़ा अपने पिता के पास वापस लोटा उसने अपने पिता से कहा पिता जी मैं यह धन अभी नहीं लेना चाहता अभी यह धन आप मुझसे वापस ले लीजी जब मुझे कोई काम पड़ेगा तो मैं आपसे ये धन वापस ले लूगा उसके पिता ने उस युवक की तरफ घूर घूर कर काफी देर तक देखा और फिर मुस्कुराते हुए कहने लगे बेटा, मैं समझता हूँ कि किसी भी काम को शुरू करने से पहले हमें उसके बारे में जानकारी इकटा करनी चाहिए उसके बारे में समझना ज़रूरी है कब, क्या, कैसे और कब तक करना है इसके बारे में भी हमें जानकारी लेनी ज़रूरी है कोई भी काम ऐसे ही नहीं शुरू किया जा सकता उसमें हम सफल होंगे या फिर नहीं इसका भी अनुमान हमें लगाना पड़ता है और जब हम इन सभी के बारे में सही जानकारी प्राप्त कर लेते हैं तभी हमें धन लगाना चाहें मुझे बहुत खुशी है कि तुमने यह सही निर्णे लिया है जब तुम्हें यह समझ में आ जाए कि जो कार्य तुम करने जा रहे हैं वह तुम्हारे लिए उचित है तब तुम चाहो तो मैं तुम्हें यह धन वापस लोटा गूंगा युवक अपने पिता से यह सारी बातें सुनकर मन ही मन बहुत प्रसन्न था उसने यह तो उम्मीद तक नहीं की थी कि उसके पिता हस कर उसे इस तरह से सारी बातें समझाएंगी वह मन ही मन यह सोच ही रहा था कि तब ही उसके पिता जी उसके और करीब आए और अपनी उस युवा बेटे को गले से लगा लिया जैसे ही उसके पिता ने उस युवक को गले से लगाए उसको बहुत अच्छा महसूस हुआ उसका आत्म विश्वास, उसका होसला और बढ़ता गया उसके बाद युवक वापस पुन्न गुरुवर के पास लोटा और कहने लगा गुरुवर, जैसा आपने कहा था, मैंने बिलकुल वैसा ही किया है मैंने धन अपने पिता को वापस कर दिया है अब तो कृपया करके मुझे मेरी समस्या का समाधान बता दीजी तभी भिक्षू उस युवक की तरफ देखकर मुस्कुराते हैं और इस युवक से कहते हैं बेटा, इतनी जल्दी क्या है? अभी तो तुम्हें मेरे लिए एक और काम करना ही पड़ेगा वह युवक कहता है, महराज, आप आखिर मुझसे बार बार इस तरह से काम क्यों करवा रहे हैं? क्या आपके पास मेरी समस्या का कोई समाधान नहीं है कहीं आप मुझे बेवकूफ तो नहीं बना रहे जिस तरह से लोग मुझे बेवकूफ बनाते हैं क्या आप भी मेरे साथ वही तो नहीं कर रहें आपने कहा जाओ अपने पिता से पैसे मांग कर लाओ मैंने पैसे मां कर ला आपने फिर कहा जाओ ये पैसे अपने पिता को लोटा कर आओ मैंने आपके कहे अनुसार बिल्कुल वैसा ही किया और अब आप कह रहे हैं कि मैं आपके लिए एक और काम करूँ नहीं ये मुझसे नहीं होगा तभी भिक्षू उस युवक की तरफ देखकर मुस्कुराते हैं और कहते हैं बेटा बस ये आखिरी काम है और ये बहुत सरल भी है तुम जैसे ही इस कार्य को पूरा करोगे मैं तुम्हें वचन देता हूँ कि मैं तुम्हारी समस्या का समाधान तुम्हें अवश्य बताऊंगा इस पर वह युवक फिर से एक बार सोच विचार करता है और उन भिक्षू से कहता है ठीक है लेकिन ये आखिरी काम जो मैं आपके लिए करूँगा बताईए मुझे क्या करना है तभी भिक्षू एक मूर्ती निकाल कर उस युवक के हाथ में थमा देते हैं वह मूर्ती दिखने में बहुत ही साधारन सी थी लेकिन वह भिक्षू उस युवक से कहते हैं बेटा तुम्हें इसे बाजार में ले जाना है इसे बेचना है और इसके बदले में तुम्हें सौ सोने के सिक्के लेकर आने है जब तुम यह करने में सफल हो जाओगे तब ही मैं तुम्हारी समस्या का समाधान तुम्हें बता पाऊंगा वह युवक उस मूर्ती को अपने हाथ में लेकर बड़े ही गौर से देखता है और उन भिक्षूं से कहता है हे गुरुवर ये तो बड़ी ही साधारण से मूर्ती लग रही है मानो मिट्टी की बनाई गई हो इसके लिए भला सौ सोने के सिक्के मुझे कौन दे कहीं आपका माधा फिर तो नहीं गया है इसके एक या दो सोने के सिक्के मिल जाए वही बहुत है लेकिन इसके लिए सौ सोने के सिक्के कोई नहीं देगा तभी भिक्षूं उस युवक से कहते है बेटा मैंने जो तुम्हें काम सौपा है यदि तुम उसे पूरा करोगे तभी तुम्हें तुम्हारी समस्या का समाधान मिल पाएगा अन्यथा तुम चाहो तो अपने घर लोट सकते हो फिर से वही अपने पुराने जीवन में जहां लोग तुम्हारा मजाग बनाते हैं लोग तुम्हें डराते हैं सताते हैं मैं तुम्हें यहां अपने डर को निकलने में तुम्हारी मदद कर रहा हूँ तुम मेरे यह काम करके अपने डर को धीरे-धीरे भगा पाओगे मेरे इस काम को पूरा कर दो तुम्हें सब समझा जाएगा वह युवक उन भिख्षूओं की बात सुनकर करने लगता है कि कोई आएगा और उसे उस मूर्ती के बारे में पूछेगा और तब वह उस मूर्ती के लिए सौ सोने के सिक्के की माम करेगा देखते ही देखते काफी समय बीट गया लेकिन अभी तक उसके पास कोई भी व्यक्ती नहीं आया था उसने आसपास देखा तो लोग चिला चिला कर अपने सामानों को बेच रहे थे जोर जोर से आवाज लगा रहे थे उसने भी सोचा यदि मुझे अपनी इस मूर्ती को बेचना है तो मुझे भी जोर जोर से आवाज लगानी होगी उस उस युवक ने चिलाना शुरू किया, लेकिन वह इतनी जोर से नहीं चिलाग आ रहा था, उसकी आवाज उसे खुद तक सुनाई नहीं पड़ रही थी, तो भला उसकी आवाज को दूसरे कैसे सुनते, जिस कारण उसे कोई भी व्यक्ति खरीदने के लिए तैयार नहीं था, धीरे धीरे शाम का समय हो चुका था, और उस व्यक्ति को यह डर था कि कहीं वह भिक्षू, वहां से कहीं चला न जाए, अन्य था उसे उसकी समस्या का समाधान कौन देगा, यह सोच कर उसने जोर जोर से आवाज लगानी शुरू की, कि सौ सोने के सिक्के में यह मूर्ति ल युवक काफी देड़ सोच विचार कर उस युवक से कहता है, नहीं नहीं, मुझे कुछ नहीं बता, मैं तो बस यह मूर्ति यहां पर बेचने आया, तभी उसमें से एक युवक, उस युवक से कहता है, अगर ऐसी बात है तो इस मूर्ति को कोई नहीं खरीदने वाला, इस मूर्ति में ऐसा क्या खास है, ऐसी क्या बात है, जिसके लिए तुम सोने के सिक्के की माम कर रहे हैं, उस युवक ने छोगस, उनहें समझाने की कोशिश की, कई प्रयक्न किये, लेकिन कोई भी उस मूर्ति को सौ Southern के सिक्के देकर खरीदने के लिए तैयार नहीं था, व उसे बेचने के लिए उसकी खास खास बातों के बारे में लोगों को समझा रहे हैं। यह देखकर उसने भी सोचा कि मुझे भी इस मूर्ती की कुछ खासियत लोगों को बतानी होगी। उसने फिर एक बार जोर जोर से आवाज लगानी शुरू की। समस्या का समाधान निकालने वाली मेरी गुरू की इकलोती मूर्ती जो इस दुनिया में केवल एक ही है जिसके पास भी यह मूर्ती होगी। उसके घर में कोई समस्या नहीं होगी, यह मूर्ती उस समस्या का समाधान तुम्हें अवश्य बताएगी। यह सुनकर लोग उसके पास पहुँचने लगे और उसे यह सवाल करने लगे, क्या सच में यह मूर्ती जिसके पास होगी उसके पास कोई समस्या नहीं होगी। प्रश्य बताएगी। चाहे कोई भी समस्या हो। कैसी भी परिस्थिती हो। आपको इसका समाधान अवश्य मिलेगा। इतना सुनने के बाद अब वही एक मूर्ती सबको चाहिए थी। उस मूर्ती के दाम लगाने लगे। कोई उसे दो सौ सोने के सिक्के तो कोई चार सौ, कोई छे सा तो कोई हजार सोने के सिक्के देने के लिए तैयार था। उस मूर्ती की कीमत लगातार बढ़ती जा रही थी। जैसे जैसे लोगों को पता चलता जा रहा था कि ये मूर्ती लोगों की समस्या का समाधान करती है, लोग उसे किसी भी कीमत पर खरीदने के लिए तैयार हो गए थे। अब वह युवक भी आत्म विश्वास के साथ और जोर से चिला रहा था। लोगों को उस मूर्ती के बारे में समझा रहा था, बता रहा था, अब उसके मन में कोई डर नहीं था, वह लोगों को उस मूर्ती के बारे में पूरे आत्म विश्वास के साथ बिना घबराए, उस मूर्ती की खासियत बताने में लगा हुआ था, जिस कारण लोग उस पर भरो लगाई कि मुझे क्षमा करें ये मेरे गुरु की मूर्ती है और मैं इसे बेचना नहीं चाहता इतना कहकर वह युवक उस मूर्ती को लेकर वापस खाली हाथ लौट आया और उन गुरुवर के पास पहुंचा और उन गुरुवर से कहने लगा हे गुरु देव आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस मूर्ती ने मेरी समस्या का समाधान कर दिया मुझे समझ में आ गया कि मेरी क्या समस्या थी हालांकि मैं इसे बेच कर सोने के सिक्के तो आपके लिए नहीं लापाया लेकिन मुझे मेरी समस्या का समाधान अवश्य मिल ग अपनी समस्या तुमने खुद ही सुलजाई है। तुम्हारे मन का डर खुद-खुद समाप्त हो गया। जिसे तुम शर्माना कहते थे, वो अपने आप ही तुम्हारे भीतर से कहीं गायब हो गया। युवक अपने गुरु की यह बात सुनकर अपने गुरुवर से कहता है। गुरुवर, आप सही कहते हैं। आपने आज मेरे मन में वो विश्वास जगा दिया है, जिसे मैं अब अपने जीवन में कुछ भी हासिल कर सकता हूँ, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, ढर को धीरे धीरे खतम करने से नहीं आपको शर्म आएगी और नहीं डर लगेगा, और जब आपके भीतर का डर हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगा, तो आप अपने जीवन में जो भी कुछ करना चाहते हैं, जो भी कुछ पाना चाहते हैं, उसका रास्ता आप के लिए पूरी तरह से साफ हो जाएगा, और आप अपने मार्ग पर तेजी से आगे की और बढ़ने में सक्षम भी हो जाएगे, इ अपनी बात खुल कर लोगों के सामने नहीं रख पाता तो ये वीडियो उनके साथ शेर करना ना भूलें। दोस्तों, उम्मीद है कि आपने आज के इस वीडियो से जरूर कुछ न कुछ सीखा होगा। ऐसी ही ग्यान से भरपूर कहानिया सुनने के लिए सब्सक्राइब करें।